हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है वो NIMCET 24 स्टूडेंट के लिए है। ध्यान से सुनिए। जो बच्चे सेल्फ स्टडी कर रहे होते हैं वो हमेशा impetus gurukul का Fast Track Course का वेट कर रहे होते हैं। पिछले 5-6 साल से हाईएस्ट डिमांडिंग कोर्स में से एक कोर्स है Fast Track Course, क्योंकि कम समय में आप अपने सिलेबस को ना केवल कवर करते हैं, क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच भी सीखते हैं, लॉजिक भी सीखते हैं, ट्रिक्स भी सीखते हैं और अपनी रैंक में बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि impetus gurukul का Fast Track Course नाइन्थ ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। इस कोर्स में क्या-क्या होगा और इस कोर्स के क्या-क्या बेनिफिट आपको हो सकते हैं वो बताऊंगा। आपने अभी तक सेल्फ स्टडी में सिलेबस हो सकता है कवर कर लिया हो, सकता है कुछ बच्चों ने नहीं किया हो, हो सकता है आपने टेस्टिंग की हो अपनी, हो सकता है नहीं की हो। और एक बहुत कॉमन क्वेश्चन होता है जो मुझसे हमेशा पूछा जाता है कि सर 5 मंथ बचे हैं, हो सकता है कि नहीं अभी सिलेबस पूरा नहीं हुआ या इनकम्प्लीट है या कमांड नहीं आ रहा है या टेस्ट में स्कोर नहीं आ पा रहा, क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पा रहा है, पेपर में क्वेश्चन क्लिक नहीं कर रहे, एटसेट्रा। बहुत सारी ऐसी चीजें बच्चे पूछते हैं और बोलते हैं। इवन आपके भी हो सकता है ऐसे डाउट हो। मैं आपको बता दूं, नंबर 1, अभी भी 5 मंथ है लगभग, पहला, पहली बात। सेकंड थिंग, आपने जितना परसेंट सिलेबस किया कुछ तो किया ही है, ऐसा तो नहीं हो सकता कि नहीं किया। एंड थर्ड थिंग कि जब टाइम कम हो तो स्मार्ट स्टडी की जरूरत पड़ती है। अब आप बहुत डिटेल में नहीं जा सकते नो डाउट, पर स्मार्ट स्टडी कैसे कम समय में सिलेबस को कवर भी करें, अच्छी रैंक भी दें, क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच भी सीखें, कैसे क्वेश्चंस को करना है, क्या करना है, ये सारी चीजें कैसे करें। तो ये Fast Track Course जो है आपको 100% उसमें हेल्प करता है, क्योंकि इस कोर्स में दो चीजें मैंने इंक्लूड की, क्योंकि टाइम कम है तो ऐसा नहीं कर सकते कि हम कंप्लीट सिलेबस को लाइव के थ्रू कवर करें। और उसमें नुक्स, उसमें एक और प्रॉब्लम होती है कि अगर कंप्लीट सिलेबस को लाइव के थ्रू करेंगे तो लाइव क्लासेस की एक लिमिटेशन हो सकती है कि आप कितनी करेंगे। तो ऐसे में इसमें मैं एक हमेशा कॉम्बिनेशन रखता हूं कि some part cover in live section and some part cover in recorded section. उससे ये होता है कि आप लाइव में तो मेरे साथ एवरीडे कनेक्ट रहेंगे, इवन एवरीडे मिनिमम 2 क्लासेस आप अटेंड करेंगे, बट साथ में आप एक्स्ट्रा टाइम निकाल के एटलीस्ट एक पास क्लास भी कवर करेंगे। यानी और उसमें भी कितना पोर्शन कवर करना है, कैसे करना है, ये सारी चीजें बताई जाएंगी। तो होगा ये कि आप कम समय में भी अपने सिलेबस को कवर कर पाएंगे, क्योंकि NIMCET के पेपर को सॉल्व करने के लिए टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। जेई और NIMCET में एक डिफरेंस है। कई बच्चे जेई को से कंपेयर भी करते हैं, जेई का सोचते हैं जेई के क्वेश्चन कर लें तो काम हो जाएगा, बिल्कुल होगा, बट प्रॉब्लम ये है कि जेई का पेपर का टाइमिंग और NIMCET के पेपर के टाइमिंग में बहुत डिफरेंस है। जेई का पेपर 3 आवर्स का होता है, मैथ्स के लिए लगभग 1.5 घंटे 2 घंटे का समय होता है, क्योंकि फिजिक्स बच्चा 1 घंटे में कर लेता है, केमिस्ट्री आधे घंटे में। पर NIMCET की जब बात आती है तो 120 क्वेश्चन है, 50 मैथ्स है, 40 एलआर है, 20 कंप्यूटर है, 10 इंग्लिश है, फिर मैथ्स का वेटेज 12 नंबर का है, सब चीजें।
तो ऐसे में टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। Time management, selection of questions, right approach की क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, ये सारी चीजें बहुत मायने रखती हैं। तो आपने जो कुछ पढ़ा है अब तक उसको एक शार्पनेस देने का समय आ गया कि आप कैसे जंप मारें। फास्ट ट्रैक का मतलब ये कि आप जंप मारें। फास्ट ट्रैक का मतलब ये नहीं होता है कि फास्ट पढ़ाया जाएगा, पर हां कम समय में भी आपके कम टाइम में प्रॉपर टाइम को यूटिलाइज करके, प्रॉपर टाइम को यूटिलाइज करके हम उसमें आगे बढ़ सकते हैं, कम समय में चीजें कवर कर सकते हैं कि आप पेपर देखो तो आपको स्ट्राइक करने लगे, एकदम नहीं होगा। तो ऐसे में आप एक स्मार्ट स्टडी की जरूरत है और ये Fast Track Course उसी में हेल्प करेगा। तो जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, इसमें रेगुलर क्लासेस होंगी, लाइव क्लासेस होंगी, कुछ पोर्शन आपको रिकॉर्डेड मिलेगा जिसको आप किस ऑर्डर में देखेंगे वो मैं बताऊंगा। वीकली एक मास्टर प्लान होगा कि इस ऑर्डर में पढ़ाई करना है। फुल लेंथ टेस्ट सीरीज भी होगी, मतलब इसके साथ आपको full length mock test series भी मिलेगी। वीक में टू थ्री फोर ऐसे टेस्ट बढ़ते जाएंगे। टेस्ट पेपर्स के लाइव एनालिसिस होंगे जिससे क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच देखेंगे, सीखेंगे आप। More than fifty plus mock papers होंगे, बल्कि सेवेंटी एटी तक भी जा सकते हैं यानी। और साथ में टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे, स्टडी मटेरियल होगा। यानी इस कोर्स के थ्रू आप फाइव मंथ्स में अपने आप को डेफिनेटली शार्प कर सकते हैं और एक अच्छी रैंक की तरफ बढ़ सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप अगर अच्छी मेहनत कर लें इस कोर्स के साथ। तो ये Fast Track Course जिसका आप वेट कर रहे हैं नाइन्थ ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। कुछ कंफ्यूजन है, डाउट है, कॉन्टेक्ट नंबर दिया हुआ है, आप बात करिए, मैसेज करिए, इमीडिएटली impetus gurukul आपको सपोर्ट करेगा, आपकी जो भी प्रॉब्लम्स है उनको डेफिनेटली सॉल्व करेगा। Thank you and all the best.